डायनासोर की अद्भुद दुनिया में आपका स्वागत है लाखों साल पहले जब इनसान इस धर्टी पर नहीं थे तब डायनासोर भूमी पर चलते थे महसागरों में तेरते थे और आकाश में उड़ते थे आज हम इन अद्भुद जीवों के बारे में जानने के लिए एक रोमान्चक सफर पर चलेंगे डायनासोर की प्रकार के होते थे और हर एक अपने आप में अनोखा था कुछ मुर्गी जितने छोटे थे जबकि कुछ बस जितने बड़े थे चलिए हम इन में से कुछ को मिलते हैं मिलिये टायरनोसौरस रेक्स से जो सबसे प्रसिद्ध डायनासोर में से एक है टी रेक्स एक शक्तिशाली शिकारी था जिसके पास तेज दांद और एक भयंकर गर जला थे लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सबसे बड़ा डायनासोर नहीं था डायनासोर को मुख्य रूप से दो समूवों में बांटा जा सकता है शाकाहारी जो पौधे खाते थे और मांसाहारी जो मांस खाते आईए देखें कि वे कैसे रहते थे और क्या खाते थे डायनासोर दुनिया भर में अलग अलग आवासों में रहते थे कुछ जंगलों में रहते थे, कुछ नदियों के किनारे और तुछ लेगिस्तानों में चलिए, देखते हैं कि उन्होंने कहां अपना घर बनाया था क्या आप जामते हैं कि डायनासोर अंडे देते थे छोटे डाइनासौर या हैचलिंग्स अंडों से बाहर आते थे और अक्सर उनके माता-पिता उनकी देखभाल करते थे जैसे आज कई जानवर करते हैं लेकिन डाइनासौरों का क्या हुआ? लगभग 65 मिलियन साल पहले एक विशाल एस्ट्रॉइड पृत्री से टकराया पालांकि डाइनासौर अब नहीं हैं हम उनके बारे में जीवाश्मों के माध्यम से सीख सकते हैं जीवाश्मों बे अवशेश हैं जो लाखों सालों में पत्थर बग गए हैं चलिए देखते हैं कि वैग्ज्यानित कैसे उनका अध्यान करते हैं आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन आज जो कुछ जानवर हम देखते हैं, वे डायनासोर की रिष्टेदार, पक्षी वास्तव में कुछ डायनासोरों के आधनिक बंशज हैं, तो अगली बार जब आप एक पक्षी देखें, तो हो सबता है आप डायनासोर इतिहास का एक छोट लेकिन उनकी विरासत आज भी जीवे थे, जीवाश्मों से लेकर आसमान में उड़ते पक्षियों तक डायनासोर हमें आज भी मोहित करते हैं, डायनासोर की अदबुत दुनिया में इस अदबुत यात्रा में शामिल होने के लिए धन्यवाद, खोज करते रहें और सीखते रहें, हमेशा कुछ नया जानने को मिलता है, यह शैक्षिक वीडियो बच्चों को डायनासोर की दुनिया में एक रोचक यात्वरा पर ले जाता है, जिसमें मजेदार तत्य और आकर्शक द्रिश्य शामिल हैं, ताकि बच्चों के लिए सीखने का अनभव यादगार हो सक और आकर आकर अनभव यादगारा िया जुनिया में एको यादगे सीखने का वीडियो को दोपेनी